तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और भाई आज जो युवा कबड्डी मानसून एडिशन स्टार्ट हुआ है, इसका भाई जो तीसरा मैच खेला जाएगा, जो कि खेला जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हो तडोबा टाइगर्स वर्सेस विजयनगरा वीर्स के बीच में। तो इस मैच की भी कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपका भाई आपको इस वीडियो में देने वाला है। पहले मैच के रिजल्ट आ चुके हैं भाई, रिजल्ट आपके सामने है, एक तरफा विनिंग आपके भाई ने यहाँ पर करवाई है। यहाँ पर आप देख सकते हो क्लियर विनिंग आपके भाई ने यहाँ पर आपके करवाई है, ठीक है। जैकपॉट विनिंग लगातार मैं करवा रहा हूँ, ऊपर आप देख सकते हो, मतलब कोई आसपास भी अपने नहीं है। और ऐसी ही विनिंग भाई इस मैच में भी आपको मैं करवाने वाला हूँ। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई, अभी हम बात करेंगे वो सिर्फ एक प्रिडिक्शन टीम होगी, जो भी मेरी फाइनल टीम होगी जिसके साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा वो मिलेगी भाई आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर। तो टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि बिना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किए हुए विनिंग करना ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो अभी के अभी जाइए, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहां से जाकर आप ज्वाइन कर सकते हो, या इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आप जाओगे तो आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से भी जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज भाई, अगर मान लो कि आपको जो ग्रैंड लीग खेलनी है ना, जो तेरह लाख पचास हज़ार रुपए की लगी हुई है इस मैच में, तो ये वीडियो है ना आपको बस देखनी है। आठ मिनट की वीडियो होगी, आठ या दस मिनट की मैक्सिमम। और इस वीडियो में आपका भाई आपको ऐसी चीज़ें बता देगा, ऐसे ऐसे प्लेयर्स बता देगा जो भाई कोई भी नहीं बताएगा। और एक चीज़ बता दूं भाई, मेरी काफ़ी सारी टीम्स कॉपी होती है और इसीलिए मैं भाई यहाँ पर टीम नहीं देता। यूट्यूब पर टीम देते ही भाई टीम कॉपी होने लग जाती है। तो जो भी फाइनल टीम रहेगी ना, वो मैच स्टार्ट होने से आखिरी पाँच मिनट पहले ही मैं प्रोवाइड करवाऊंगा टेलीग्राम चैनल पर, ताकि भाई क्लैशेज ना हो, ठीक है। अब यहाँ पर अगर बात करें भाई डेमो टीम की, तो डेमो टीम मैं आपको बना के दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले भाई यहाँ पर बात करते हैं दोनों टीम्स में से आज इस मैच में कौन सी टीम जीतने वाली है, ठीक है। तो मतलब जिसके हाई चांसेस रहेंगे। तो अगर इन दोनों टीम्स की बात करें तो भाई दोनों ही आप यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी मानकर चल सकते हो। फिर भी अगर आपको थोड़ा सा एज किसी को देना है तो भाई वो मतलब सच में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। आप पचपन पैंतालीस दे सकते हो, पचपन परसेंट आप विजयनगरा वीर्स को और पैंतालीस परसेंट आप यहाँ पर तडोबा टाइगर्स को। अब जो यहाँ पर भाई चलते हैं टीम बनाने की तरफ, तो सबसे पहले भाई बात करते हैं तडोबा टाइगर्स की स्टार्टिंग सेवन क्या रह सकती है। यहाँ पर भाई आपको एस प्रेमचरित और यू लुहान में से कोई एक खेलता दिखेगा, आर चौधरी यहाँ पर खेलता दिखेगा रेडिंग सेक्शन से, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। बात करें ऑलराउंडर सेक्शन से, तो यहाँ से भाई एम बिस्ट कंफर्म खेलेगा। इसके अलावा भाई यहाँ पर एस अनिल कुमार खेल सकता है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पर ये दोनों भी आपको खेलते नजर आ सकते हैं, ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा। डिफेंडिंग सेक्शन में चलेंगे तो यहाँ पर भाई वी सिंह, टी लोहान दोनों मस्ट मतलब दोनों इंपॉर्टेंट और दोनों ही खेलते नजर आएंगे। इसके अलावा एच रावत को भी मौका दिया जा सकता है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। अभी के लिए अगर बात करें भाई यहाँ पर सामने वाली टीम यानी कि विजयनगरा वीर्स की जो प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन रहेगी, प्रोबेबल स्टार्टिंग सेवन रहेगी वो बताऊं तो यहाँ पर भाई के नागर, एस सिंह तोमर, एम यादव, ये तीनों भाई आपको खेलते नजर आएंगे। इसके अलावा अगर बात करें ऑलराउंडर सेक्शन में तो यू प्रताप सिंह और यहाँ से भाई ए नागर और एन नागर दोनों में से कोई एक खेलता नजर आएगा। बात करें अगर रेडिंग सेक्शन से तो यहाँ से भाई आपके वी चौधरी और ए सिरोही दोनों आपको खेलते नजर आएंगे, कंफर्म है। एस बिदरू के भी चांस दिया जा सकता है बट काफ़ी कम चांसेस है क्योंकि फिर इनका डिफेंस वीक पड़ जाएगा, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें अब डेमो टीम की तो वो भाई मैं ऐसे आपको बना के दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले भाई चलेंगे डिफेंस में, तो डिफेंस में देखिए भाई यहाँ से विजयनगर वीर्स की तरफ, तरफ से बात करें तो महेंद्र यादव है। और भाई देखिए एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, अभी एक महीने बाद भाई प्रो कबड्डी लीग स्टार्ट हो रही है, यानी कि पीकेएल का सीजन नाइन स्टार्ट होगा, लेकिन वहाँ पर हमें स्टैट्स मिल जाएंगे। यहाँ पर भाई टीम आपको वही अच्छी प्रोवाइड करवा पाएगा जो भाई यहाँ पर नॉलेज के साथ आएगा, तुक्के के साथ यहाँ पर कोई नहीं प्रोवाइड करवा पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बात करें महेंद्र यादव की तो भाई डिफेंस सेक्शन में आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, मल्टीपल पॉइंट्स लेता है जब भी लेता है, मतलब अब डिफेंस में मतलब जिस दिन इसका दिन होता है ना भाई हाई फाइव मार देता है, अच्छे पॉइंट लेता है ये, ठीक है। और साथ ही साथ भाई कभी-कभी मतलब रीडिंग में जाता है, बट आप मेन इसे डिफेंडर ही मान के चलिएगा। एस सिंह तोमर की बात करें तो काफ़ी सारे लोग इसके साथ आएंगे, तो अगर आप इसके साथ आ रहे हो तो भाई आप आ सकते हो, बट मेरे को इतना इंपॉर्टेंट ये प्लेयर नहीं लगता यहाँ से। हाँ प्लेयर अच्छा है, लेकिन जब यहाँ से भाई एम यादव खेलता है ना तब इसका रोल थोड़ा कम हो जाता है, अदरवाइज भाई ये काफ़ी अच्छा प्लेयर है। और फिर भाई पता क्या, टीम को एक तरह से डिफेंस में जो प्लेयर लीड करता है ना वही सबसे ज्यादा अटेम्प्ट लेता है और वही पॉइंट निकालता है। अब मान लीजिए कि यहां पर एम यादव खेलेगा तो लीड डिफेंस को लीड भाई एम यादव करेगा, चाहे कैप्टन कोई भी हो, वो वो मैटर नहीं करता भाई। तो अगर कोई डिफेंडरी कैप्टन हो तो एक अलग चीज़ है। तो ऐसे एम यादव आपको यहाँ से, महेंद्र यादव आपको वो मतलब लीड करता दिखेगा। फिर भाई यहाँ से ज़्यादा चांस भी महेंद्र यादव को ही लेने पड़ेंगे, ये उनकी एक तरह से मान सकते हो मजबूरी सी हो जाती है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ से अगर बात करें तो विशाल सिंह रहेगा तडोबा टाइगर्स की तरफ से। इसके अलावा के नागर की बात करें तो भाई कृष्ण नगर बहुत ही खतरनाक डिफेंडर है और जिस दिन भाई इसका दिन हुआ ना, मतलब सात आठ पॉइंट पक्के मान लीजिए। तो ग्रैंड लीग में जरूर से ट्राई कीजिएगा अगर स्टार्टिंग सेवन में होता है तो। और अभी के लिए मैंने दो ही डिफेंडर लिए है। यहाँ से अगर बात करें तो एम बिस्ट को मैं अपनी टीम में रखूंगा, इसके अलावा यू प्रताप सिंह को रखूंगा। अब यहाँ से सिर्फ हम दो ही ऑलराउंडर ले सकते हैं, अदरवाइज एन नागर भी मेरी टीम में हंड्रेड परसेंट होता। अगर आप चाहो तो भाई आप यहाँ से यू प्रताप सिंह के ऊपर थोड़ा सा रिस्क ले सको तो एन नागर के साथ जा सकते हो, बट मैं यहाँ से यू प्रताप सिंह के साथ जा रहा हूँ। बात करें रेडिंग सेक्शन की तो यहाँ से भाई एक दो दोनों मस्ट पिक हो गए। अब यहाँ से भाई आपके पास बचते बारह पॉइंट, बारह क्रेडिट, बारह क्रेडिट में आपके पास मिलेगा यहाँ से भाई विशाल चौधरी। तो विशाल चौधरी को मैं अपनी टीम में लेकर चल रहा हूँ, ठीक है। अगर आप चाहो तो आप यहाँ पर एम यादव को ड्रॉप करके और एस सिंह को ले सकते हो, फिर आपके पास यहाँ पर क्रेडिट थोड़े अच्छे बच जाएंगे। लेकिन फिर भाई यहाँ से आप टीम फिर भी नहीं बन पाएगी भाई आपकी। तो अभी तक जो सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन बन रहा है ना वो यहाँ से बन रहा है भाई जो महेंद्र यादव और यहाँ से विशाल सिंह, इसके अलावा उधर यू प्रताप सिंह, एम बिस्ट, इसके अलावा वी चौधरी और यहाँ से भाई ए सिरोही और आर चौधरी। अब सी वी सी की बात करेंगे तो जो कैप्टन रहेगा वो यहाँ से भाई ए सिरोही रहेगा। वीसी की अगर बात करें तो एम बिस्ट के साथ आप जा सकते हो या फिर भाई आप यू प्रताप सिंह के साथ जा सकते हो, जिनके साथ सारी दुनिया आएगी। लेकिन मेरे वीसी रहेंगे भाई यहाँ से आर चौधरी, बहुत ही शानदार प्लेयर है। और पता है क्या है, टीम का मेन रेडर है भाई, दिक्कत यहीं पे आती है। मतलब देखिए ये एम बिस्ट है, अच्छी बात है, ऑलराउंडर बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है, रेडिंग में भी डिफेंस में भी हर तरीके से। लेकिन उसके बाद जो रेडिंग का डिपार्टमेंट, मेनली रेडिंग का डिपार्टमेंट है ना, वो आर चौधरी के अंडर आएगा और ये भाई आपको परफॉर्मेंस देखकर जाएगा। तो ये चीज़ आप मानकर चलिएगा। अभी के लिए जो टीम है वो आप सेव कर सकते हो, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फाइनल टीम है। बाकी टेलीग्राम चैनल पर भाई रिजल्ट मैंने आपको दिखाई दिया, जो पहले मैच के रिजल्ट रहे, बाकी अभी दूसरा मैच स्टार्ट हुआ है, तीसरे मैच की वीडियो में अभी आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं। तो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैंने आपको बता दिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो वीडियो को लाइक कीजिएगा यार, आपको सपोर्ट जो मिलता है ना, मतलब आपका सपोर्ट वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है, मोटिवेशन देता है और मेहनत करने के लिए मतलब प्रेरित करता रहता है। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।